असलाम अलाइकुम भाई लोग मेरे यूटूब चैनल स्वाद ओफिशियल विलोग में आप सभी का तहे दिल से शुक्रियादा करता हूं तो भाई आज हम आए हैं देवनार वक्रामंडी मुझे शुरू में फोपाड़े दिखते जो कि अलबीनो है फुल गलाभी में और गहने माशाल बहुत ही खुबसूरत हैं कैसा dép करहें दिखा रुझ करिंगे देखे भाई लोग माशालला बहुत ही खुबसूरत गहने में अलबीनो iyi देख सकते हैं माशाल्ला बहुत ही भरा हुआ है गहना है अलबीनों में गहना और चिपरा चिपरा है उपर कलर माशाल्ला बहुत ही जबरदस कलर है भाई उन गहनों पाड़ों का कोई वेपारी तो मिला नहीं वर नाम प्राइज भी पूछते हाई लोग हमें एक एस वाड़े में आये है तो यहां पर चाचा है हमारे अब्दुल चाचा उनके कुछ बकरे सेल के लिए है चाचा अस्सलाव अलेकुम और खैरिया चाचा चाचा कितने बकरे आपके पास अभी छे बचे बकरे हैं चाचा के पास बचे हुए जो और तो बाकी बिक चुके हैं यह बच्चा है वाइट में है जो की 40 से 45 किलो के बीच में होगा और एक यह गुजरी है यह थोड़ा हैवी बच्चा है यह आराम से हाँ 65 से 70 केजी के बीच में आराम से आएगा तो चाचा इसका क्या मांग रहे है इसका चाचा 45 हजार डिमांड कर रहे है बाकी नेगे शीबल हो जाएगा कम जादा कर लेंगे और चाचा इसका यह 35 हजार का है हाइट माशाला अच्छी है और आप देख सकते है गुजरी माशाला बहुत ही अच्छा है बड़ा बकरा है और यह चाचा यह 25 हजार में मिल जाएगा आपको यह बरबरा है बहुत अच्छे कलर पैटन में है कॉलिटी भी माशाला अच्छी है आप देख सक सकते हैं तो आप लोग चाचा को कॉल भी कर सकते हैं चाचा अपनो नंबर बता भी जी 970-2870-515 यह अब्दुल चाचा है हमारे तो आप इन्हें कॉल करके और भी माल इनके आने वाले हैं बाकी बहुत ही रिजनेवल प्राइस में रहता है इनका रेट तो आप इनसे बात कर सकते हैं ठीक है अचा करोली में बड़ा बख रहे हैं आपको देख सकते हैं आपको आपको पुसुरत दिया है वर्जान अप्रोस आएगा शिक्स्टी फाइट टू सेविटी सकाना चाहिए प्राइस उनकी भाई ने बताए 38 को रहे हैं आपकी नेगोशियेबल तो हो जाएगा बात्ची चल रही है भी इसकी तो आइस थोड़ा हाइब होके है अच्छल माशाल आप देख सकते बहुत ही कॉलिटी में है देखे एग्रेशन देख लिजिए इसका और अभी सौधा च किसका इसका 38 बोल रहे हैं इसका 28,000 बोल रहे हैं यह भी माशाल ला अच्छा बच्चा है इसका वजन भी साथ से पैंसाट आएगा इंशालला आप लोग देख सकते हैं बाच्ची चल रही है भी देखो कितने में तय होता है बच्चा तो माशालला बहुत ही खुबसूरत है यह दोनों का जोड़ी का 65,000 बोल रहे हैं और यह एक अज मेरा बच्चा है माशालला बहुत ही खुबसूरत है लेकिन पैसा बहुत जादा बोल दिये 36,000 बोल रहे हैं इसका देखिए है बड़ा बच्चा इसका भी प्राइज बहुत ही हाई मांग रहे हैं बाके आप लोग आईए बाचित करके कम जादा हो ही जाता है भाई लोग आप देख सकते हैं यह हैदराबादी में क्रॉस है लोग गा जादा में और रड़ा लोग जादाा है वाई इस में है और कूछ चोटे-चोटे बच्चे हैं अब करस्यों क्रॉसमत्सिक भी इसका यह करनक जादा है जुट सूश्ध करyu यह चयमरह जाए आ यह जादा सकता है और इधार सौधा भी चल रहा है, लाइब सौधा चल रहा है देख सकते हैं लोग आपको सब्सक्राइब देख सकते हैं लोग यह वाला बच्चा बीग चुका है यह होगा लगभग वजन 35 से 40 किलो आएगा बजन और खुब्सूरत बच्चा है, तो यह बहुत ही रिजनेबल प्राइस में भाई को मिल गया है, आप लोग देख सकते हैं, यह वाला बच्चा है, अच्छा खुब्सूरत है, माशा अल्ला, यह दो बगरे, भाई लिए क्या, कितने का, यह साड़े उन्निस और वो साड़े तेविस, आप लोग देख सकते हैं, भाई लोग, यह बड़ा बगरे थोड़ा, महंगा, ठीक है अभी, यह साड़े तेविस का लिए है, वाईट है माशा अल्ला, और यह भी खुब्सूरत इस बार मंडी तेज होने वाली है, आप लोग देख सकते हैं, दोस्तों, वो लेके गए अभी, साड़े उन्निस का और साड़े तेविस का, जो कि रेट मुझे थोड़ा हाई लगा, तो इस वाक रेट हाई होने वाले हैं, यह एस फाइब बाड़ा है, तो आप लोग देख सकते हैं भाई लोग, ज्यादा तर बच्चे ही हैं यह देखिए, बहुत खुब्सूरत बच्चे हैं माशा अल्ला, आप लोग देख सकते हैं, और यह मेंडे हैं, सब जादे पर शोतरी हैं, एक यह बच्चा है, गोल मटोल है माशा अल्ला, और एक यह है, यह भी माशा अल्ला, अच्छा लेहन द्वाला बच्चा है, आप लोग देख सकते हैं, एक यह बच्चा है, जो की कॉल्यूटी में है माशा अल्ला, सोजत है, और कोई है नहीं वैसे इदर पर, वरना हम प्राइस पूछते हैं, बच्चा है, पालने वाली चीज है, दूम अगरा माशा अल्ला है, डबल हड़ी में बच्चा है, देखें, आप देख सकते हैं, यह सब बच्चे है, इस पालने वाली चीज है, अभी जो बाकि कुर्बानी का जो माल आता है, वो अभी तक नहीं आया है, वो अठरा से आएगा, आप लोग अठरा से संड़े, अठरा तारिक को आप लोग संड़े से आने की कोशिश करिए, यह सब पालने वाली चीज है, इसमें, इसमें थोड़े बड़े मेंड़े आई हुए है, आप लोग देख सकते हैं, यह काफी साइज में मेंड़ा है, और इसमें बखरे भी है, एक मिवाती है, वो देखिए, आप देख सकते हैं, बहुत ही कॉलिटी में मिवाती है वो, बखरे अभी दक तो नहीं आये जादा, लेकिन पाड़े माशालला बहुत ही जादा, पॉंटिटी में और यह सब बड़ी साइज वाले पाड़े हैं, एक पाड़े दिखाता हूं दोस्तों, तो भाई लोग एक यह पाड़े देखिए, माशालला फुल जबरदस पॉलिटी में हैं, और काफी बड़ी साइज में हैं, और एक इधार हैं दोस्तों, यह भी काफी बड़ा पाड़ा है, हम S6 बाड़ा के ठीक सामने है भी इस वक्त, तो आप लोग देख सकते हैं, तयारी माशालला बहुत अच्छी चल रही है, और जैसा के सब जानते हैं कि हमेशा हर सल दिवनार में पानी वगेरा भर जाता था ज़्यादा बारिश के कारण, तो इस वक्त जो है, यह देखें, यह गटर है, दिवनार की बड़ी गटर है, बड़ी लाइन है, तो साफ सफाई बहुत ही अच्छे से तयारी किया है, साफ सफाई बहुत अच्छी है, साफ सफाई सब हो चुकी है देवनार रेडी पोजिशन में है बस तीन दिन और बचे है 18 तारिक से मुकमल तौर पर खुलने वाला है देवनार देवनार के उपर से प्लेन भी जा रहा है आप लुग देख सकते हैं यह कुछ बड़े बच्चे हैं वाइट में सोजत हैं माशालला और भाई लोग हम बिल्कुल एस्टू बाड़े के ठीक सामने है आप लोग देख सकते हैं यह टावर है तो यह तरफ भी काम लगभख हो चुका है बस नीचे नीचे काम बचा हुआ है और उपर तो ज्यादा तर हो ही चुका है और यह आप देख सकते हैं इस बार इंतिजाम बहुत ही बहतर होने वाले पहले से यह एस्टू बाड़ा है जो कि काम कुछ मुकमल हो चुका है बस जमीनी सतय पर काम बाकी है बाकी वैसे तो हो चुका है पूरा और बहुत ही अच्छी पॉलिटी की ताल पत्री वगएरा बिशी है मतलब हर साल के जैसा इस साल नहीं रहेगा इस साल वेवस्था थोड़ी अच्छी होगी और पाड़े तो आ चुके हैं एक ये बड़ा पाड़ा है आप लोग देख सकते हैं बिग फ्रेम में एकदम और बाकी तो काम चली रहा है तो भाई लोग आप लोग देख सकते हैं तैयारी तो माशालला 80% कंप्लीट हो चुकी है आप लोग देख सकते हैं इंतिजाम तो माशालला बहुत ही अच्छा है कितनी भी बारिश हो देखिए अंदर लाइटिंग भी लगी हुई है पूरे हर एक खंबे पर लाइटिंग किया गया है और माशालला बहुत ही अच्छा इंतिजाम लग रहा है इस बार तो भाई लोग 18 तारिक से रेगुलर वीडियो आने वाली है चैनल को सब्सक्राइब कर लो और अपना ख्याल रखो मिलते हैं अगली वीडियो में अस्सलाम अलेकूं